साओजी चिकन साओजी चिकन बनाने के विधी महाराश्ट्र नागपूर की प्रसिद साओजी चिकन बनाने के लिए एक गर्म पैन में साबुत मसाले जैसे तेजपत्ता, दालचीनी, चक्राफूल, बड़ी इलाइची, छोटी इलाइची, काली मिर्च, धनिया, लौंग डालकर हलका भूलने साथ में डाले सौंप, जावित्री, कलपासी और शाजीरा डालकर भी दुबारा भूने लाल मिर्च भी मिलाएं अब खस-खस, सूका नारियल का चूरा, जवारी का आटा, एक चमच डालकर बराबर मिलाते रहें धीमी आच पर अब चूले पर से हटा कर इसे ठंडा कर मिक्सी जार में पीस ले आगे अब एक गरम कडाही में थोड़ा तेल डालकर जीरा डाले, फिर प्यास और नमक अद्रक लहसिन का मिश्रन, इसका कच्चापन जलने तक चलाते रहें अब इसमें चिकन के पीसेस, ग्राइन किया हुआ मसाला भी डालकर हलका थोड़ी देर मिलाते रहें अब पानी डाले, पानी थोड़ा जादा ही रहे, फिर धकन लगाकर पकाएं करीब 20 मिनट तक, बीच बीच में एक दो बार चलाते रहें, नमक चक कर थोड़ा नमक भी डाल दे, 20 से 25 मिनट बाद धकन हटा कर देखे जब मसाला गाड़ा हो गया हो और जब तेल उपर तैरने लगे चुलहा बंद कर दे, तैयार है नाकपूर का प्रसिद स्वादिस्ट साओजी चिकन, इसे रोटी, पराठा, चावल किसी के साथ भी खाएं झाल झाल